Good morning friends, Adil civil services classes में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम लोग अपने इस लेक्चर में sixty seventh BPSC PT का जो रिजल्ट आया है और उस पर हम लोग चर्चा करेंगे कि यह रिजल्ट जो है काफ़ी विवाद के घेरों में रहा है और जब से यह रिजल्ट आया है तब से इसका विरोध किया जा रहा है। आप देख रहे हैं कि छात्र नेता दिलीप कुमार ने इस रिजल्ट को लेकर कई तरह के आरोप लगाए हैं और इनका जो आरोप जो लगाया जा रहा है इस एग्ज़ाम में धांधली को लेकर वो जायज़ भी है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मामले सामने आए हैं जिन पे स्टूडेंट की नाराज़गी जो है जायज़ है। और तो हम लोग इस वीडियो में चर्चा ये करेंगे कि स्टूडेंट की क्या विरोध का कारण है, कौन-कौन सी उनकी मांगे हैं, उन सब मांगों को देखेंगे। और दूसरी बात इस पे हम लोग चर्चा करेंगे कि ये जो एग्ज़ाम है इसका अभी जो वर्तमान में विवाद है इसका शॉर्ट टाइम सोल्यूशन क्या हो सकता है और लॉन्ग टाइम सोल्यूशन क्या हो सकता है, और एक्चुअल में स्टूडेंट की जो रियल अभी मांग चल रही है उन सब मांगों को पर भी हम लोग विचार करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग यहाँ पर ये देख लेते हैं कि ये जो सिक्सटी सेवेंथ BPSC का जो एग्ज़ाम है इसका मुख्य विवाद का कारण क्या-क्या है। ठीक है फ्रेंड्स, तो पहला इसमें जो विवाद का कारण है, एक मिनट, कि इस एग्ज़ाम में जो पीटी का जो रिज़ल्ट दिया गया उसका कट ऑफ काफ़ी हाई चला गया। एक्चुअली में अभी तक का जो कट ऑफ है इस एग्ज़ाम का वो सारे रिकॉर्ड को तोड़ते हुए 113 गया, जो कि अब तक का सबसे हाईएस्ट है। ठीक है, और कैटेगरी वाइज भी देखिएगा तो कट ऑफ जो है काफ़ी हाई गया है। मैक्सिमम कैटेगरी में कट ऑफ जो है 109 गया है। दूसरा जो कारण है फ्रेंड्स विवाद का कि इस एग्ज़ाम में जो क्वेश्चंस पूछे गए, 150 क्वेश्चन जो पूछे गए, उसमें से जो आंसर दिए गए थे प्रोविजनल आंसर की, इसके बाद जो रिवाइज आंसर की जारी किया गया ओरिजिनल आंसर की, उससे भी काफ़ी आंसर जो है गलत थे। लगभग 7 से 8, जैसे कि लोहे में जंग लगना, प्लेटिनम और इस तरह की यूएन की भाषा, तरह तरह के अलग अलग आंसर जो है गलत तरीके से दिए हैं, जिन पे छात्रों की नाराज़गी है। ठीक है फ्रेंड्स, और तीसरा जो कारण है कि एग्ज़ाम में धांधली के आरोप लगे हैं। धांधली के आरोप इस मामले में कि स्टूडेंट का ये मानना है कि एक अलग तरह का पेन यूज किया गया, बहुत सारे अधिकारियों के गठजोड़ से अंदर काफ़ी धांधली हुई है। तो अभी हालांकि उस तरह की पुष्टि नहीं हो पाई है, ये तो जांच के विषय है, लेकिन छात्रों का ऐसा आरोप है। इसके बाद ओ एम आर से छेड़खानी के भी आरोप लगे हैं। मार्क्स में वेरिएशन देखने को मिला है कि एक्चुअल में जो मार्क्स आ रहे थे रियल आंसर किससे मिलाने के बाद में और उनके मार्कशीट में, तो दोनों में वेरिएशन देखा गया है। इसके बाद जो स्टूडेंट का सबसे ज़्यादा विरोध का जो कारण रहा है वो परीक्षा नियंत्रक जो अभी वर्तमान में जो हैं उन पर काफ़ी गंभीर आरोप लगाए जा रहे हैं कि जो भी धांधली हो रही है उनके ही इशारों पे हो रही है, उनकी मिली भगत से हो रही है। तो ये छात्रों का आरोप है। ठीक है फ्रेंड्स, तो हम लोगों ने देख लिया कि जो 67th BPSC में जो अभी विवाद जो चल रहा है उसका मेन कारण क्या है। ठीक है फ्रेंड्स, अब इसके सॉल्यूशंस पे हम लोग विचार कर रहे हैं। सॉल्यूशंस को हम लोग दो भागों में देख, देख सकते हैं बांटकर। पहला तो ये हो सकता है कि इसका शॉर्ट टाइम सॉल्यूशन क्या हो सकता है और लॉन्ग टाइम सॉल्यूशन क्या हो सकता है। तो अभी शॉर्ट टाइम सॉल्यूशन हम लोग देखेंगे। इसमें सबसे जो बड़ी बात ये है, अभी वर्तमान में इसका सॉल्यूशन निकालने के लिए इसमें ये किया जा सकता है कि जो भी एक्सपर्ट टीम है वो गलत उत्तर की जांच करे और जो भी गलत उत्तर पाए जाते हैं, जितने उत्तर गलत पाए जाते हैं उन प्रश्नों को डिलीट करके उतने कट ऑफ को कम किया जाए हर कैटेगरी में और एक, एक बार फिर से रिजल्ट दिया जाए और ये एक्स्ट्रा रिजल्ट होगा। ऐसा नहीं कि जो पहले से बच्चे सेलेक्ट हो गए हैं पीटी में उनको हटा के, क्योंकि एक नया विवाद फिर शुरू हो जाएगा और यह एक ऐसा विवाद जो कि चलता ही रहेगा। तो जो भी प्रश्न गलत दिए गए हैं उनकी जाँच कराई जाए और जितने क्वेश्चन गलत पाए जा रहे हैं उनको डिलीट करके उतने कम मार्क्स हर कैटेगरी में किया जाए और एक्स्ट्रा रिजल्ट दिया जाए। तो ये हो सकता है शॉर्ट टाइम सोल्यूशन। लेकिन फ्रेंड्स, आपको ही मालूम है कि ये bpsc का एग्ज़ाम है और इस तरह की जो शिकायतें आ रही हैं वो आगे शिकायतें ना हो और किसी भी तरह की कोई भी धांधली के आरोप ना लगे, तो इसके लिए एक लॉन्ग टाइम सोल्यूशन हम लोग को ढूंढना पड़ेगा। तो उस सोल्यूशन पर हम लोग बात करते हैं, चलिए देखते हैं। तो लॉन्ग टाइम सोल्यूशन क्या हो सकता है जो मैंने सोचा है मैं बता दे रहा हूँ। पहला यह है कि <clears throat> जो, जो भी पुराने अधिकारी हैं जिनको लंबे समय से आयोग में नियुक्त किया गया है उनका ट्रांसफ़र किया जाए, ठीक है, क्योंकि मैक्सिमम ऐसे अधिकारी हैं, यहाँ तक कि परीक्षा नियंत्रक भी जो कि इस, अ, 2015 से ही शायद इस, अ, पद पे बने हुए हैं, अब तो सचिव भी बन गए हैं वो। तो ऐसे और भी जो अधिकारी हैं जो लंबे समय से बने हुए हैं, क्योंकि अब होता क्या है कि जब अधिकारी लंबे समय से कार्यरत होते हैं तो उनका नेताओं से भी काफ़ी गठजोड़ हो जाता है, तो एक धांधली होने के काफ़ी, अ, मान के चलिए कि ज़्यादा संभावना बन जाती है और उनकी मिली भगत से ही जो भी सेटिंग वगैरह होता है तो ये संभावना बनी रहती है। इसके बाद न्यू परीक्षा नियंत्रक सहित क्वेश्चन सिलेक्शन कमेटी, जिनको एक्सपर्ट टीम बोला जाता है, उनका चयन किया जाए ताकि आगे से नए सिरे से वो लोग अच्छे से क्वेश्चन का सिलेक्शन कर पाएँ। नेक्स्ट, आगे से सभी प्रश्नों में निगेटिव मार्किंग लागू किया जाए, जैसा कि परीक्षा, सॉरी, अध्यक्ष महोदय बोल रहे थे कि निगेटिव मार्किंग आएगी, तो निगेटिव मार्किंग जो है सभी क्वेश्चंस के लिए आना चाहिए। और दूसरी बात यह है कि ई ऑप्शन जो है इसकी समाप्ति होनी चाहिए। ई ऑप्शन ही बहुत सारी समस्याओं का जड़ बना हुआ है, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद है कि पीटी में सम्मिलित उम्मीदवार का 10% रिजल्ट देना, जैसे कि बहुत सारे स्टूडेंट ये मांग कर रहे हैं कि जो रिजल्ट है वो काफ़ी कम दिया गया इस बार। तो रिजल्ट तो मान के चलिए कि जो कैबिनेट की मंजूरी दी गई थी दस गुना, उसके अनुसार ही रिजल्ट दिया गया है। लेकिन फिर आगे से जो सीटें अभी कम आ रही है, 68 BPSC में देखा गया है कि सीटें बहुत कम है, तो इस समस्या का समाधान ये हो सकता है कि दस प्रतिशत रिजल्ट को दिया जाए ताकि मैक्सिमम बच्चे जो है मेंस में बैठ सकें। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बाद है कि अगर गलत उत्तर दिया जाता है आयोग के द्वारा तो दो इसके सोल्यूशन हो सकते हैं। एक तो हो सकता है कि गलत जो उत्तर दिए जाते हैं उनके मार्क्स सभी बच्चों को दिया जाए समान रूप से, और नहीं तो उन सारे क्वेश्चन को डिलीट किया जाए। कोशिश तो ये होनी चाहिए कि कोई गलत क्वेश्चन नहीं ना सेट हो। हो सकता है कि ह्यूमन एरर हो सकता है, कुछ दो या तीन क्वेश्चन में ऐसी संभावना हो सकती है। तो इस स्थिति में यह हो सकता है कि या तो क्वेश्चन को डिलीट किया जाए या फिर उनके मार्क्स जो है सभी को समान रूप से दिया जाए। और सबसे लास्ट में फ्रेंड्स कि जो प्रश्न का उत्तर है, सॉरी प्रश्न का जो स्टैंडर्ड है उसको उसका लेवल जो है ऊपर उठाया जाए और एक पीसीएस का स्टैंडर्ड जो है मेंटेन किया जाए। काफ़ी लो लेवल के क्वेश्चंस को पूछा जाता है जो कि काफ़ी स्तरहीन क्वेश्चन होते हैं एसएससी और यहाँ तक कि रेलवे में जो प्रश्न पूछे जाते हैं कभी-कभी तो उनसे भी काफ़ी लो क्वेश्चन का स्टैंडर्ड होता है। तो एक स्टैंडर्ड को मेंटेन करने की भी बात होनी चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, और देख लेते हैं कि अभी वर्तमान में स्टूडेंट जो हैं वो क्या मांग कर रहे हैं। उनकी मांग जो है एग्ज़ाम में जो भी धांधली हुई है, उनका ये मानना है कि भाई एग्ज़ाम में धांधली हुई है तो एक्स्ट्रा रिजल्ट देने की बात क्यों हो रही है। इस परीक्षा की पूरी तरह से जांच होनी चाहिए और जांच भी वो किससे, CBI से जांच कराने की मांग कर रहे हैं। दूसरा उनकी मांग ये है कि जो भी ये परीक्षा नियंत्रण नियंत्रक जो वर्तमान में अभी हैं उनको तत्काल प्रभाव से बर्खास्त किया जाए, यानी कि उनको पद से अभी हटा दिया जाए। ठीक है फ्रेंड्स, और तीसरा यह है कि जो गलत को आंसर दिए गए हैं उन प्रश्नों को डिलीट करके, जैसे मैंने बताया था उसके अनुपात में हर कैटेगरी में कटअप को कम करके अतिरिक्त रिजल्ट देने की बात चल रही है। तो फ्रेंड्स अभी वर्तमान में जो स्टूडेंट की मांग चल रही है, तो देखिए अगर CBI जांच होगी तो जांच होगी तो पूरे गहन स्तर पे जांच होगी। जांच का अर्थ ये है कि ये पूरा एग्जाम का प्रोसेस जो है रुक जाएगा। दूसरी बात यह है कि जब CBI जांच करेगी तो फिर जो एक्स्ट्रा रिजल्ट वगैरह जो देने की बात है वो नहीं हो पाएगा। इसका अर्थ यह है कि एग्ज़ाम यहीं पे ही रुक जाएगी। और दूसरी बात यह है कि CBI अगर जांच होती है तो CBI जांच जो है पूरे अंदर से जांच करेगी। इसका अर्थ यह है कि जो भी पूर्व में भी एग्ज़ाम जो हुए हैं उन सब भी को भी जांच के दायरे में लाया जा सकता है और ये प्रोसेस जो है काफ़ी लंबा जा सकता है, तो काफ़ी डिले की स्थिति हो सकती है। और जो सबसे बड़ी बात यह है कि कोई भी स्टेट गवर्नमेंट नहीं चाहेगी कि CBI की एंट्री उसके राज्य में हो, काफ़ी बेइज्जती का सामना करना पड़ सकता है और यहाँ तक कि गवर्नमेंट भी गिर सकती है। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि स्टेट में अलग गवर्नमेंट है और सेंट्रल में और अलग गवर्नमेंट है, तो एक बहुत ही इसकी संभावना जो है कम है। लेकिन फिर भी स्टूडेंट की जो मांग है मैंने उसको यहाँ पर मेंशन किया कि वो लोग CBI जांच की मांग कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स सभी एंगल को देखने के बाद में आपको क्या लगता है कि किस तरह की चीज़ें जो हैं होनी चाहिए और जो मैंने जो सोल्यूशन बताए हैं आप उसमें कुछ अपना नया भी ऐड कर सकते हैं। जहाँ तक मुझे लगता है फ्रेंड्स कि अभी शॉर्ट टाइम के लिए अतिरिक्त ही रिजल्ट देकर इस एग्ज़ाम के प्रोसेस को आगे बढ़ाए जाने की ज़रूरत है। और जो और लेकिन जो लॉन्ग टाइम सोल्यूशन है ये इसको लागू करने की ज़रूरत है ताकि एग्ज़ाम जो है आगे से फेयर वे में और अच्छे तरीके से हो सके और आगे किसी भी तरह की कोई दिक्कत ना हो। तो इन सब सारे बिंदुओं को लागू किए जाने की ज़रूरत है। तो फ्रेंड्स मुझे लगता है कि हम लोगों ने सारे एंगल पे बात कर लिया है और जहाँ कहीं भी आपको लगता है कि और भी सुधार की ज़रूरत है किसी भी दृष्टिकोण से, तो आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय को रख सकते हैं। तो आज के लेक्चर में फ्रेंड्स इतना ही, मिलते हैं हम लोग अपने नए लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।